Books That Speak में आप सभी का स्वागत है चिनार को फुटबॉल बहुत पसंद है वो बड़ी होकर विश्वकब जीतना चाहती है एक दिन वो मम्मी से फुटबॉल वाले जूतों की मांग करती है तब मम्मी उसे कानू दादू की कहानी सुनाती है जिनोंने ब्रिटिश खिलाडियों के खिलाफ नंगे पाव खेला था और जीत भी हासिल की थी चलिए सुनते है कहानी नंगे पाव वाले कानू दादू ओरिजिनल स्टोरी बेरफूट कानू दादू बाई प्रतम बुक्स कहानी लिखी है अनन्या दासगुपता चितरांकन, कल्प संग्वी और उपमन्यू भटाचारिय हिंदी में अनुवाद राजेश खर कहानी सुना रही है असावरी दूशी मैं चिनार हूँ और मेरी उम्र आठ साल है आपको पता है मुझे योग और घटाओ के सवाल करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता मुझे कुत्तों के साथ खेलना और कॉमिक्स बढ़ना बड़ा अच्छा लगता है और फुटबॉल सबसे ज्यादा पसंद है देखना मैं महान खिलाडी मेगन रापिनो जैसी बनूंगी और विश्व कब जीतूंगी मैं मा और भाई स्पंदन से कहती हूँ मेरी पसंदिदा खिलाडी है बेम बेम देवी मा कहती है अरे छोड़ो सुनिल छेतरी से अच्छा कोई और खिलाडी हो ही नहीं सकता स्पंदन कहता है वैसे उसे फुटबॉल के बारे में मालूम ही कितना है वो तो क्रिकेट खिलता रहता है हर शनिवार शाम को मा मुझे क्रॉस मैदान ले जाती है मेरे चारो अच्छे दोस्त इंसिया, कैंडी, रमनप्रीत और सीमा भी वहां आते है हम लोग दो घंटे फुटबॉल खेलते है आज इंसिया ने चमचमाते नए फुटबॉल वाले जूते पहने हुए है उसके हलके हरे रंग के जूतों में नारंगी फीते लगी हुई है मा मुझे भी उसके जैसे नए जूते चाहिए मैंने रात को कहा लेकिन तुम्हारे पास तो अच्छे जूते है मा ने जवाब दिया वैसे मैंने तुम्हें अपने चचिया दादा कानू दादू के बारे में कभी बताया है नहीं तो वो कौन है मैंने पूछा कानू दादू के पाँच भाई थे और दो बहने थी च के च भाईयो शुरेन, मनू, कानू, खोका, शैलेन और मोनी को फुटबॉल खिलने का शौक था बहनों सौदामिनी और सुहासिनी को संगीत का यू तो कानू दादू पढ़ाई में अच्छे थे लेकिन उनका मन सिर्फ फुटबॉल खिलने में लगता था उनके माता-पिता अमीर नहीं थे इसलिए हमेशा उन्हें कानू दादू की चिंता लगी रहती थी कानू दादू और उनके दोस्तों ने मिलकर उनके घर पर एक फुटबॉल कलब शुरू किया उनका घर नंबर पांच वेर स्ट्रीट वारी पाड़ा धाका में था जो वरतमान बांगलादेश में हुआ ये ढाका के सबसे पुराने फुटबॉल कलबों में से एक था कानू दादू के किसी भी मित्र के पास जूते नहीं थे वो सभी नंगे पाव फुटबॉल खेला करते थे सक्त सी फुटबॉल को नंगे पाव किक मारने से उनको चोट नहीं लगती थी मैंने हैरानी से पूछा हाँ, उनके पाओं की उंगलियों में अक्सर चोटे लगी रहती थी कानू दादू की माने रसोई घर में हल्दी चूना मिला कर एक कटोरे में रखा हुआ था इसका ले पाओं की उंगलियों पर लगाया जाता था ताकि दर थोड़ा कम हो माने बताया, एक बार कूच बिहार के राजा ने कानू दादू को एक फुटबॉल मैच खिलते हुए देखा उन्होंने खुश होकर कानू दादू की पढ़ाई के लिए प्रती माह 25 रुपे देने का वादा किया 25 रुपे उन दिनों बहुत बड़ी रकम होती थी कानू दादू सन 1909 में कलकत्ता पहुँचे वहां की प्रेसिडेंसी कॉलेज में पढ़ने बाद में वही उन्होंने फुटबॉल के प्रसिध क्लब मोहन बागान के साथ खेलना शुरू किया मैं मोहन बागान जानती हूँ कानू दादू ने कई वर्षों तक मोहन बागान के लिए खेला वो नंगे पाव ही खेलते रहे सन 1911 की बात है देश पर ब्रिटिश हुकुमत थी तब तक आएफे यानि की भारतिय फुटबॉल संग की वैजयनती यानि शिल्ड केवल ब्रिटिश सेना की फुटबॉल टीमों के लिए ही होती थी कानू दादू और मोहन बागान कलब के उनके सहे खिलाडियों के कारण ये हमेशा के लिए बदलने वाला था उन्होंने इस्ट यॉर्क्षायर रेजिमेंट टीम के विरुद मशुहूर आएफे शिल्ड मुकाबले का फाइनल मैच खिला ब्रिटिश टीम को भारतिय टीम के ग्यारह खिलाडियों ने जिन में से दस नंगे पाव खेल रहे थे दो एक से उस कड़े मुकाबले में हरा दिया रेवरेंट सुधिर चैटर जी जो की एक पादरी और शिक्षक थे मोहन बागान टीम के एक मात्र खिलाडी थे जिनके पास जूते थे कानू दादू उस समय केवल 21 वर्ष के थे वो सभी बेहत खुश हुए होंगे है ना मैंने कहां और क्या पूरा स्टेडियम तालियो और खुशी के शोर से गुंज उठा था लगबग 80,000 लोग रहे होंगे जो बेताशा तालिया बजा रहे थे लोगों ने चाते, पैन, छडिया, टोपिया और चटाईया उचाल उचाल कर खुशी का प्रदर्शन किया था मा ने मुझे बताया इस प्रसिध जीत के बाद कानू दादू को सब लोगों का बहुत सनेह मिला बस के कंड़क्टर उनसे किराया नहीं लेते और एक मिठाई वाला उन्हें मिठाई मुफ्त में देता एक बड़ी साइकल निर्मा था, सैन रैली ने उन्हें एक साइकल भेट में दी मैं तो उन्हें एक अच्छी जोडी फुटबॉल वाले जूते देती मैंने खुश होकर मा से कहा फिर तो उनके पास अच्छे जूते आ गए थे लेकिन कानू दादू को नंगे पाव खेलना ही अच्छा लगता था माने मुस्कुराते हुए कहा क्या मैं भी नंगे पाव खेलू लगबग सोते सोते मैंने कहा मा कुछ कह पाती उससे पहले ही मैं सो गई थी और मैंने सपने में खूब सारे गोल दागे जिते न्दरनात यानि की कानू राय मेरे दादा जी के बड़े भाई थे उन्होंने मोहन बागान कलब के लिए सन 1911 से 1917 तक खेला IFA Shield Football की सबसे पुरानी प्रतियोगिताओं में से एक है और इसमें तब तक ब्रिटिश सेना की टीमों का वर्चस्व था जब तक मोहन बागान ने East Yorkshire Regiment को 29 जुले 1911 में हुए Final मुकाबले में नहीं हराया था उधर भारतिय स्वतंतरता संग्राम जोर पकड रहा था ऐसे में मोहन बागान की ये जीत ब्रिटिश हुकुमत के लिए एक करारी हार बन गई थी आज भी 29 जुलाई का दिन मोहन बागान दिवस के रूप में मनाया जाता है तो ये थी कहानी कानू दादू की जो नंगे पैर फुटबॉल खेलते थे कैसी लगी कहानी बहुत ही इंस्पिरेशनल यानि की स्पूर्ती दायक थी न तो ऐसी ही बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए बुक्स दाट स्पीक ये हमारे चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और बहुत सारे अलग-अलग पॉड़कास्टिंग चैनल्स पर तो मिलते हैं फिर अगली कहानी में धन्यवाद बाई बाई